मैं प्रियंका आप देख रहे हैं VDTV भारत भारत के हिंदू वादी और हिंदू हिर्दय समराट बाल ठाकरे को शायद आप जानते ही होंगे विभले ही आज नहीं है लेकिन उनकी राजनीती के सिधानतों से हर कोई उन्हें आज भी याद करता है बाल ठाकरे ने एक राश्रवादी दल की स्थापना की जिसका नाम शिवसेना रखा नेता के साथ साथ ठाकरे एक कार्टोनिस्ट भी थे शिरी ठाकरे अच्छे चितरगार भी रह चुके हैं मुंबई में खुंकार अंडर वर्ल्ड का सफाया करने में बाल ठाकरे का मुख्य योगदान रहा इनसे पूरा बॉलिवुड और मुंबई के अन्य संस्थान खबराते थे इनका मुंबई में काफी गाज और नाम रहा बाल ठाकरे के एक इशारे से मुंबई थम सी जाती थी शिरी बाल ठाकरे ने अपने सफर की शुरुवात एक कार्टोनिस्ट के तौर पर की थी बाल ठाकरे अंग्रेजी अकबारों के लिए नेताओं, खिलाडियों और अन्य वर्गों के लिए चित्रों को प्रकाशित करते थे बाल ठाकरे ने अपने पिता के कदमों पर चलते हुए 1966 में महराश्र में घरेलू पार्टी शिफ सेना की स्थापना की फिर बाद में ठाकरे हिंदी और मराठी दो भाशा में पत्रिका निकालते थे वे सामना मराठी अकबार और सामना हिंदी अकबार के जनक रहे जो आज उनके बेटे उद्दव ठाकरे और अधित्य ठाकरे देखते हैं श्री बाल ठाकरे अपने खरी-खरी बातों और विवदास्पद बयानों के कारण हमेशा अगवारों की चर्चा में बने रहे बाल ठाकरे का जन्म 23 जन्वरी 1926 को पूने महराश्र में हुआ था इनके पिता श्री केशव चंदर सेनिये एक समाने परिवार से तालुक रखते थे इनके पिता एक समाजिक कारे करता और एक अच्छे लेकक भी थे धीरे धीरे इन्होंने मराठी लोगों के अंदर महराश्र के पती जोश भरा और हिंदुवादी विचारों को मिलाया इन्होंने मुंबाई को महराश्र की राजधानी बनाने में बहुत योगदान दिया बाबा साहिब की शादी श्रीमती मीना ठाकरे से हुई इनसे तीन बेटे हुए सबसे बड़े पुत्र बिंदु माधव का 1996 में निधन हो गया बिंदु माधव के दो भाई जैदेव और उद्दव ठाकरे थें श्री ठाकरे ने अपने शुरुवाती दिनों में अपनी आजिविका चितरकार के तौर पर शुरू की 1960 के समय अपने भाई के साथ कार्टून के सापताहिक मारमिक की शुरुवात की शुरी बाला साहिब ठाकरे जी ने 1966 में महराश्र राज्ये में अपनी खुद की एक कटर हिंदुवादी संगटन के सापना की इस संगटन को नाम दिया शुरुव सेना को मुंबई में मातोश्री में उन्होंने अंतिम सांस ली देशी नहीं विदेशों से भी इस खबर से शौक संदेश आने शुरू हो गए बाल ठाकरे का अंतिम संसकार मुंबई के शिवाजी पार्क दादर में किया गया इस यात्रा में लाकों की संख्या में लोग मातोश्री उनके घर से लेकर शिवाजी पार्क तक पैदल चले शिवाजी पार्क में पूरे राज के सम्मान के साथ तिरंगे में लिप्टे शिरील ठाकरे को अंतिम विदाई दी गई